श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी को समर्पित होता है और माँ लक्ष्मी को धन का कारक माना जाता है। यानी कि शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने से धन, ऐश्वर्य, सुख, समृद्धि की प्राप्ति होती है। लेकिन उसके लिए दोस्तों आप लोगों को अपने शुक्र को मजबूत करना होगा, क्योंकि जिस व्यक्ति का शुक्र मजबूत होता है कुंडली में, उस व्यक्ति को मान, सम्मान, धन प्राप्ति एवं सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। परंतु दोस्तों, अगर आपके घर में गरीबी आ रही है, कंगाली आ रही है, तो उसके जिम्मेदार है भगवान शनिदेव। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके घर में गरीबी आ रही है, धन नहीं आ पा रहा है, घर में निर्धनता आ रही है, तो ऐसे में यानी कि आपका जो शनि है, शनि की साढ़े साती आपके ऊपर लगी हुई है। और जिस व्यक्ति के ऊपर शनि की साढ़े साती लग जाती है, उस व्यक्ति को राजा से रंक बनने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। ऐसे में दोस्तों, आप लोगों को अपनी गरीबी को दूर करने के लिए शुक्रवार के दिन अपने शनि को ठीक करना होगा। उसके लिए दोस्तों आपको पता ही है कि भगवान शनिदेव को कौन सा रंग पसंद है। भगवान शनिदेव को काला रंग बहुत ज़्यादा प्रिय होता है। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आप लोग शनिवार के दिन चींटियों को एक मुट्ठी चीनी, जैसे हम आपको बताएंगे उस प्रकार से खिलाते हैं, तो आपकी कुंडली में से शनि की जो क्रूदृष्टि है वह दूर होगी और आपका शुक्र मजबूत होगा, जिससे जीवन की गरीबी निर्धनता दूर होगी। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हर बार की तरह कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखिएगा और हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और मात्र दो से तीन मिनट का वीडियो होने वाला है, पूरा देखें, बहुत ही अच्छा और कारगरी वीडियो है। दोस्तों, अगर आपके घर में बिल्कुल भी पैसा नहीं आ पा रहा है, व्यापार ठप हो गया है, किसी भी कार्य में सफलता प्राप्त नहीं हो पा रही है, तो ऐसे में आप लोग समझ जाइएगा कि आपकी कुंडली में शनि की कुदृष्टि पड़ी हुई है और आपका जो शुक्र है वह मजबूत नहीं है। साथ ही दोस्तों, जो चीनी होती है, चीनी शुक्र का कारक होती है और जो काला रंग होता है वह शनि का कारक होता है। ऐसे में दोस्तों, अगर आप लोग शुक्रवार के दिन एक मुट्ठी चीनी अगर काली चींटियों को खिलाते हो, उनकी बिलों में डालते हो, तो कहते हैं कि शनि की जो कुदृष्टि होती है वह दूर होती है और कुंडली में शनि का जो दोष होता है वह दूर होता है। ऐसे में दोस्तों ये भी मान्यता है कि अगर चीनी के साथ आप लोग सफ़ेद आटा मिलाकर चींटे को खिलाते हो, बूरा बनाकर चींटे को खिलाते हो, तो इससे आप लोगों को मान सम्मान की भी प्राप्ति होती है। ऐसे में दोस्तों शनिवार के दिन इस कार्य को करना बेहद कारगर माना गया है, परंतु अगर शुक्रवार के दिन भी आप इस कार्य को करते हैं तो वह भी बहुत ही शुभ माना जाता है। तो आप लोग अवश्य कीजिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।